हमारे घर की रॉनर को पोशन से कुछ और सजाए कुछ हेल्दी, कुछ मस्ती भरा ग्रोज खिलाए लाइफ को रेंबो सा रंगीन बनाए बस ठेर सारा प्यार और थोड़ा सा मामी का मैजिक अर्ष्मस प्यूनिक पोच पकता मून्च प्यूप्य पकट और्ष्मस के किृष्मस प्यूप्यट ग्र्ब 산 PK जिलन डॉब जिलन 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 ऑ्रफ्मस रिंध तर थे भाद के र 오늘cakाLत, स्वर्ब चै्ना लिए Merry Christmas! Christmas is all about the joy of giving. अब पूरे साल बच्चे वेट करते रहते हैं Santa Claus के लिए जो सपोसितल आता है तेर सारी गिफ्स लेके, तेर सारी खुशिया लेके Santa Claus looks like a big tall man who is quite healthy and has a big white beard with big curly hair. I want Santa Claus to give me a drawing kit and I will draw with it. I want Santa Claus… I don't know. I have not decided. Hello and welcome to Mommy Ka Magic. I am Amrita Rajan and you are welcome to my kitchen where we will also work with Santa Claus. We will make some exciting recipes and we will make all the kids super, super happy. आज की हमारी first recipe है poached pears. यह poached pears west में बनते हैं red wine के साथ. लेकिन आज हम Mommy Ka Magic के kitchen में इन्हें बनाएंगे with yummy grape juice. देखना चाहते हैं कैसे? Let's begin. तब से पहले हम नेंगे एक deep pan. उसमें हम डालेंगे grape juice. इक grape juice आपको easily market में मलता है. इसमें हम डालेंगे तोड़े से orange के rind यानि की उसका छिलका. आज सम cinnamon sticks. डालचीनी के sticks हम इसमें तोड़के डाल देंगे. और फिर इसे हम सिमा होने देंगे करीब 15 से 20 मिनट के लिए. अब जब तक ये grape juice simmer हो रहा है. चलिए, let's get ready to prepare our pears. हम लेंगे USA pears. ये USA pear की खुभी ये है कि ये पूरे साल available होती है. And it is so fibrous. इसमें धेर सारा potassium होता है. धेर सारा magnesium होता है. धेर सारा vitamin C होता है. So it's very very healthy. चलिए, अब इसे हम तील कर लेंगे. अब हम इस pear को बीच ओब बीच कातेंगे. And फिर एक scoopa की मदद से इसके center part को हम scoop कर लेंगे. इस तरह से. See that? चलिए, अब ये जो grape juice, cinnamon or orange rind का हमने preparation यहां पर किया है. ये अब उबलने लगा है. We are going to now put these pear. जब तक ये अच्छे से ये concoction पूरी तरह से पैस के अंदर ridge जाता है, मिल जाता है. तब तक हम उसकी stuffing की preparation करते हैं. चलिए, एक बोल में हम लेंगे, icing sugar, some cream cheese, and some hung yogurt. Hung curd इसमें हम डाल देंगे. चलिए, बस इसे अच्छे तरह से हम mix कर लेंगे. ये combination, जो hung curd, cream cheese or icing sugar का है, it's lovely, hung curd or cream cheese, फोड़ा सा खटापन लाता है, and the icing sugar sweetens it, it creates a nice balance. जिस तरह से हमने पैस यूस किया है, पैस भी तोड़े से खटे होते हैं, और फिर उसे जब आप grape juice के साथ मिला देते हैं, so it gets a nice balance of sweet and sour, so the same thing we are gonna do in the filling as well, और ये जो total combination बनेगा, it's going to be delightful. चलिए, ये हमारी filling तयार हो गई है, बस अब पैस भी almost ready हो गए है, अब हम लेंगे एक plate, और इसमें निकाल लेंगे हमारे इन poached पैस को. बाकी का जो liquid है, उसे हम simmer होने देंगे, because उसे भी हमें reduce करके, use करना है, ऐसे मैंने पहले से ही reduce करके ये sauce रखा है, तयार. फिर, finally हम लेंगे एक और plate, जिसपे हम final presentation करेंगे. पैस का जो excess liquid है, उसे निकाल देते हैं हम, इस तरह इसके उपर place करेंगे. अब हम लेंगे दो चमच्छ और, we are gonna fill the scooped pears. everybody loves this बडो से लेके बच्चों तक they all just go crazy about this अम लेंगे थोड़े finely chopped pistas तरह सेंटर पे बच्चों कर देंगे ये जो reduced sauce मैंने आपो बोला था कि मैंने पहले से ही तयार करके रखा है that comes here on the side here you go our yummy, exotic, poached pears are ready चलिए, तेखिए इसका quick recap ते पैन में ग्वेब जूस को हीट करें इसमें औरंज राइं और चिनमें स्टिक्स को आड करें पेर को पील करें दोर तुकड़े में काते और चोटा सा होल स्कूप कर लें बॉइल होने पर पैर को कॉंकॉंक्शिन में डालें एक मिक्सिंग बोल में आइसी शुगर, क्रीम चीज और हंक को मिक्स करें और इस मिक्स्टर को पैर्स के होलो सेंसर में फिल करें चॉप पिस्टाश को इस पर श्पिंकल काये और खाने के लिए पर्च पेर है तयार इसके बाद हम बनाएंगे एक और बहुत ही मज़दार रेसिपी तो फिल आ लिटल किद्स एम्टी पोकेट्स बट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक बच्चों को पता भी नीचलेगा वो क्या है लेकिन जब वो उसे खाएंगे ये आप गोई टो लॉवेट लॉवेट